So hey guys this is Vishal Gupta और आज की इस वीडियो में हम English लैंग्वेज का BSc का फर्स्ट BSc फ़र्स्ट ईयर का सेकंड पेपर देखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अभी सारे Answer sheet इसी चैनल पर आपको अपलोड किया जाएगा। और मैं आपको बता दूँ कि physics का मैंने आपको बता दिया है, आज हम English का देखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम क्वेश्चन को आप देख लीजिए कौन सा क्वेश्चन है और उसके बाद हम आंसर की ओर चलेंगे। मैं धीरे धीरे नीचे स्क्रॉल करते चलता हूँ, आप देख सकते हैं। अगर सेकंड पेज की ओर देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि वॉइस भी आपको देखने को मिलेगा, rewrite the following report speech भी आपको देखने को यहाँ पे मिलता है। एंड अगर आगे बात किया जाए तो अगर नेक्स्ट पेज में हम चलें तो आप देख सकते हो मैच द कॉलम आप यहाँ पे देख सकते हो, जो कि इस तरीके से मैच द कॉलम आपको यहाँ पे करना है। Then इतना हमारे पास यूनिट फर्स्ट का था। अब हम यूनिट सेकंड की ओर अगर हम देखें तो यूनिट सेकंड में आप देख सकते हो कि read the passage carefully and answer the question given below. तो आपको पैसेज दिया गया है जो कि राइट साइड में भी आप देख सकते हो, ये भी वही पैसेज है जो कि सेम पैसेज है। और इसको आपको पैसेज को पढ़ के इसमें जो क्वेश्चन दिया गया है यहाँ पे आपको देख सकते हो, पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तो इसको आपको आंसर देना है। अगर नेक्स्ट पेज की ओर अगर हम चलें तो इस तरीके से देख सकते हो यहाँ पे पैसेज का ही third question and fourth and five question यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद अगर हम बात करें यूनिट नंबर थ्री की ओर, तो यूनिट नंबर थ्री में जो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो पैराग्राफ लिखना है आपको, एनी वन फॉलोइंग टॉपिक, किसी एक टॉपिक पे आपको पैराग्राफ लिखना है। टॉपिक आप देख सकते हो Hindu god Trinity and Indian painting. और उसके बाद आप यहाँ पे चार टॉपिक आपको दिया गया है। उसके बाद अगर हम यूनिट फोर की ओर चले तो यूनिट फोर में आपको देख सकते हो कोई दो अटैम्प्ट करना है, पहला और या फिर दूसरा में से, अथवा में आपको दिया गया है। अगर इधर यूनिट फाइव की अगर बात करें तो यूनिट फाइव में आप देख सकते हो question number five, answer any five of the following question, किसी भी पाँच क्वेश्चन का आंसर आपको देना है। चलिए यहाँ तक हमारा हुआ क्वेश्चन एनालिसिस। अब हम आंसर की ओर चलते हैं, आंसर हम देखेंगे और आंसर किस तरीके से यहाँ पे होगा हम चलिए बात करते हैं। यूनिट फर्स्ट का अगर हम आंसर देखें तो आप जैसे देख सकते हो आंसर नंबर फर्स्ट मैं यहाँ से स्टार्ट किया हूँ, do as directed any twenty, right. तो यहाँ पे आप बना सकते हो पहला दूसरा, आप जैसे देख सकते हो नंबरिंग वाइज, या तो आप वीडियो को पॉज करके या फिर स्क्रीनशॉट लेके भी यहाँ से लिख सकते हो। उसके बाद तीसरा अगर बात करें तो यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन, चौथा, इसी तरीके से आप ए द का लिखना है। उसके बाद हम सम और एनी में आते हैं। उसके बाद पांचवा छठवां आप जैसे देख सकते हो। मैं नीचे स्क्रॉल करते चलता हूँ, आप या तो वीडियो को पॉज कर लेना या फिर आप स्क्रीनशॉट लेके भी देख सकते हो, राइट। चलिए आगे हम अगर देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो तेरहवां क्वेश्चन है। उसके बाद नेक्स्ट पेज की ओर अगर हम चलें तो इस तरीके से यहाँ पे सोलह सत्रह क्वेश्चन आप देख सकते हो। हमें कोई ट्वेंटी बनाना था तो यहाँ पे ट्वेंटी सॉरी हमारे पास ट्वेंटी टू बनाना था तो ट्वेंटी टू क्वेश्चन तक हमने यहाँ पे बनाया। चलिए अगर हम क्वेश्चन आंसर नंबर थ्री की ओर अगर बात करें तो पैराग्राफ आपको दिया था और उसमें आपको पैराग्राफ लिखना था, एक्चुअली पैराग्राफ आपको दिया नहीं था, पैराग्राफ आपको लिखना था। तो आर्ट एंड इंडियन लाइफ पे मैं लिखा हूँ, चौथा जो कि टॉप हमारे पास। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। नीचे अगर स्क्रॉल करें तो आप वीडियो को पॉज करके भी लिख सकते हो या फिर आप चाहो तो स्क्रीनशॉट लेके भी लिख सकते हो। और डिस्क्रिप्शन में एक teligram channel का लिंक है, वहाँ से भी जुड़ के आप सारे अपडेट देख सकते हो। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की ओर अगर हम चलें, क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ से अगर हम स्टार्ट करें तो आप देख सकते हो क्वेश्चन नंबर फोर में हमें करना क्या है। और यहाँ basically question number B start होता है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर बी को हम, चलिए यहाँ पे हमें एप्लीकेशन लिखना है, तो इस तरीके से आप यहाँ पे लिख सकते हो। सो नेक्स्ट पेज की अगर हम चलें तो क्वेश्चन नंबर सी हमारे पास है, राइट अ लेटर। लेटर हमें लिखना है तो लेटर को आप इस तरीके से लिख सकते हो जैसा कि यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, राइट। चलिए नीचे की ओर अगर हम चलें तो यहाँ पे आप यूनिट नंबर फाइव देख सकते हो, जैसा कि यहाँ क्वेश्चन नंबर फाइव स्टार्ट है। Answer the given five question, कोई भी फाइव क्वेश्चन का आंसर देना है तो आंसर नंबर फर्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे दिया गया है, answer number first then after second, और इसी तरीके से आप भी लिख सकते हो। अगर आंसर नंबर फोर की ओर चले, सिक्स की ओर चले, कोई फाइव देना था तो मैं, मैं बनाया हूँ first second fourth six and seven. तो इस तरीके से आप भी यहाँ पे बना सकते हो आंसर। तो आंसर नंबर फर्स्ट का मेरा कुछ बचा था तो बी और सी डी बचा था तो इसको मैं लास्ट में बना दिया हूँ। तो आप देख सकते हो बी का match the following column, high का लो, ईयर को आप बना सकते हो यहाँ पे। चलिए अगर दूसरा सी की ओर देखें तो सी का आप देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पे बनाया गया है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप जैसे डी भी देख सकते हो, एडजेक्टिव और नाउन हमें निकालना था। और यूनिट नंबर टू की अगर आंसर चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो पैसेज पढ़ना था और यहाँ पे बनाना था। तो इस तरीके से हमारा आंसर कंप्लीट होता है। आप जैसे देख सकते हो, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो या फिर आप वीडियो को पॉज करके लिख सकते हो, या फिर आप चाहो तो teligram channel का लिंक है, वहाँ पे आपको सारा चीज़ अपडेट मिल जाएगा, वहाँ आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। तो आज के लिए इतने ही। अगर किसी और सब्जेक्ट का आपको चाहिए पीडीएफ तो आप कमेंट करके बताना, मैं उसको अरेंज कर दूंगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सी अ गुड डे, बाय बाय।